भारतीय स्टेट बैंक विशेषज्ञ संवर्ग के अधिकारियों की भर्ती। SBI recruitment of specialist cadre officers आदर्श हल प्रश्न पत्र। तर्क बुद्धि का परीक्षण। प्रश्न एक, प्रत्येक शब्द में प्रत्येक अक्षर का केवल एक बार प्रयोग करते हुए ई एल आर यू अक्षरों से अंग्रेजी के कितने अर्थपूर्ण शब्द बनाए जा सकते हैं? एक, कोई नहीं। दो, एक। तीन, दो, चार, तीन, पाँच, तीन से अधिक। सही उत्तर है विकल्प तीन, दो। हल L U R E lure और are U L E rule. प्रश्न दो। शब्द stapler S T A P L E R में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनमें से प्रत्येक के बीच शब्द में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच हैं? विकल्प एक, कोई नहीं। दो, एक, तीन, दो, चार, तीन, पाँच, तीन से अधिक। सही उत्तर है विकल्प तीन, दो। हल ये है एस टी एस पी। प्रश्न तीन, निम्न पाँच में से चार किसी प्रकार समान हैं, इसलिए उनका एक समूह बनता है। वो एक कौन सा है जो उस समूह में नहीं आता है? एक, मजेंटा, दो, जामुनी, तीन, गुलाबी, चार, सलेटी, पाँच, नीला। सही उत्तर है विकल्प पाँच, नीला। व्याख्या, इंद्रधनुष में अकेला रंग। प्रश्न चार, एक खास कोड में डाउट DOUBT को पाँच तीन एक चार छः और टीम TEAM को छः नौ सात दो लिखा जाता है। उस कोड में एबोर्ड ABODE कैसे लिखा जाएगा? विकल्प एक, सात चार छः पाँच नौ, दो, सात तीन चार पाँच नौ, तीन, सात पाँच चार तीन नौ, चार, सात चार तीन पाँच नौ, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, सात चार तीन पाँच नौ। व्याख्या, डी को पाँच, ओ को तीन, यू को एक, बी को चार, टी को छः, ई को नौ, ए को सात और एम को दो लिखा गया है, इसलिए एबोर्ड को लिखा जाएगा सात चार तीन पाँच नौ। प्रश्न पाँच, निम्न पाँच में से चार किसी प्रकार समान हैं, इसलिए उनका एक समूह बनता है। वो एक कौन सा है जो उस समूह में नहीं आता है? एक, सितार, दो, बांसुरी, तीन, वायलिन, चार, संतूर, पाँच, सरोद। सही उत्तर है विकल्प दो, बांसुरी। प्रश्न छः, संख्या छः नौ एक चार तीन आठ सात पाँच में ऐसे कितने अंक हैं जिनमें से प्रत्येक आरंभ से उतनी ही दूर है जितना कि संख्या के भीतर अंकों को अवरोही क्रम में लगाने के बाद होंगे? विकल्प एक, कोई नहीं, दो, एक, तीन, दो, चार, तीन, पाँच, तीन से अधिक। सही उत्तर है विकल्प एक, कोई नहीं। हल, दी गई संख्या है छः नौ एक चार तीन आठ सात पाँच। अवरोही क्रम में ये होगी नौ आठ सात छः पाँच चार तीन एक। अतः ऐसी कोई संख्या नहीं है। प्रश्न सात, एक खास कोड में वेयर आर यू को पिट का ता और आर दे देयर को सा दा का और दे में कम को दा ना जा लिखा जाता है। उस कोड में देयर कैसे लिखा जाएगा? विकल्प हैं एक, दा, दो, सा, तीन, का, चार आंकड़े अधूरे हैं, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, सा। हल। वेयर आर यू को लिखा है पिट का ता, आर दे देयर को लिखा है सा दा का, दे मे कम को लिखा है दा ना जा। स्पष्ट है देयर के लिए सा आएगा। प्रश्न आठ, एक खास कोड में documents D O C U M E N T S को V D P E N R S M D लिखा जाता है। उस कोड में advertise A D V E R T I S E कैसे लिखा जाएगा? विकल्प एक F W E B S D R H S, दो F W E N S S H R D, तीन B E D F S D R H S, चार F W E B S F M L D, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक F W E B S D R H S. व्याख्या, डॉक्यूमेंट्स को लिखा है U C O D S T N E. यहाँ U C O D plus one और एम के स्थान पर भी प्लस वन और ई एन टी एस में माइनस वन किया गया है। इसी प्रकार एडवर्टाइज के लिए लिखा जाएगा E V D A plus one, E S I T minus one और बीच वाला अक्षर आर का प्लस वन एस। अतः यहाँ आएगा F W E B S D R H S. प्रश्न नौ, निम्न अक्षर श्रृंखला में अगला अक्षर क्या होगा? श्रृंखला है A B C D E F Z Y X W V U A B C D E Z Y X W V U A B C D E Z Y X W V. विकल्प एक यू दो ए तीन बी चार जेड पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो ए। प्रश्न दस, पी क्यू आर एस और टी में प्रत्येक ने भिन्न अंक प्राप्त किए हैं। क्यू ने केवल टी से अधिक अंक लिए हैं और पी ने एस से अधिक किंतु आर से कम प्राप्त किए हैं। किसने सर्वाधिक अंक प्राप्त किए हैं? एक, पी, विकल्प दो, एस, तीन, आर, चार, टी, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन, आर. हल R greater than P greater than S greater than Q greater than T. निर्देश प्रश्न ग्यारह से चौदह। निम्न व्यवस्था को ध्यान से समझिए और यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। व्यवस्था इस प्रकार है। सात एम चार पी प्रतिशत जे वी एक के तीन at the rate of E W दो क्यू कॉपीराइट छः टी ए स्टार आठ जेड आई पाँच डॉलर एफ़ यू हैश नौ एच एन। प्रश्न ग्यारह, उपर्युक्त व्यवस्था में बाएँ अंत से उन्नीसवें के छठे बाएँ क्या होगा? एक डॉलर दो टी, तीन डब्ल्यू चार ए, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन डब्ल्यू। प्रश्न बारह, उपर्युक्त अवस्था में ऐसे कितने व्यंजन हैं जिनके एकदम पहले एक प्रतीक है और एकदम बाद में संख्या दो है? विकल्प एक, कोई नहीं, दो, एक, तीन, दो, चार, तीन, पाँच, तीन से अधिक। सही उत्तर है विकल्प एक, कोई नहीं। प्रश्न तेरह, उपर्युक्त व्यवस्था में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जिनके एकदम पहले एक व्यंजन है और एकदम बाद में भी एक व्यंजन है? विकल्प हैं एक, कोई नहीं, दो, एक, तीन, दो, चार, तीन, पाँच, तीन से अधिक। सही उत्तर है विकल्प चार, तीन। व्याख्या ये है एम चार पी, वी एक के, डब्ल्यू दो क्यू। प्रश्न चौदह, यदि उपर्युक्त व्यवस्था से सभी प्रतीक हटा दिए जाएँ तो निम्न में से कौन सा दाएँ के अंत से बारहवां होगा? एक क्यू, दो छः, तीन दो चार टी, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो छः। निर्देश प्रश्न पंद्रह से अठारह। यहाँ दिए गए प्रत्येक प्रश्न में तीन कथन और उसके बाद तीन निष्कर्ष एक, दो और तीन दिए गए हैं। आपको दिए गए कथनों को सत्य मानना है, भले ही वे सर्वज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हों। सभी तथ्यों को समझिए और फिर तय कीजिए कि दिए गए सभी निष्कर्षों में कौन सा निष्कर्ष दिए गए तीन कथनों का तर्कसंगत रूप से अनुसरण करता है, चाहे सर्वज्ञात तथ्य कुछ भी हों। प्रश्न पंद्रह, कथन, सभी स्टोर टोकरियाँ हैं, कुछ टोकरियाँ छड़ियाँ हैं, सभी छड़ियाँ चेन हैं। निष्कर्ष एक, कुछ चेन स्टोर हैं, दो, कुछ छड़ियाँ स्टोर हैं, तीन, कुछ चेन टोकरियाँ हैं।
विकल्प हैं, एक, कोई अनुसरण नहीं करता, दो, केवल एक अनुसरण करता है, तीन, केवल दो अनुसरण करता है, चार, केवल तीन अनुसरण करता है, पाँच, केवल दो व तीन अनुसरण करते हैं। सही उत्तर है विकल्प चार, केवल तीन अनुसरण करता है। पृष्ठ अट्ठानवे। प्रश्न सोलह, कथन, कुछ डेस्क कुर्सियाँ हैं, सभी कुर्सियाँ रस्सियाँ हैं, कुछ रस्सियाँ दीवारें हैं। निष्कर्ष एक, कुछ रस्सियाँ डेस्क हैं, दो, कुछ दीवारें कुर्सियाँ हैं, तीन, कुछ रस्सियाँ कुर्सियाँ हैं। विकल्प हैं, एक, केवल एक व दो अनुसरण करते हैं, दो, केवल एक व तीन अनुसरण करते हैं, तीन, केवल दो व तीन अनुसरण करते हैं, चार, एक, दो व तीन सभी अनुसरण करते हैं, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, केवल एक व तीन अनुसरण करते हैं। प्रश्न सत्रह, कथन है, सभी कमरे तारे हैं, सभी तारे सड़कें हैं, सभी सड़कें कारें हैं। निष्कर्ष एक, कुछ कारें कमरे हैं, दो, कुछ सड़कें कमरे हैं, तीन, कुछ कारें दीवारें हैं। विकल्प हैं, एक, केवल एक व दो अनुसरण करते हैं, दो, केवल दो व तीन अनुसरण करते हैं, तीन, केवल एक व तीन अनुसरण करते हैं, चार, एक, दो व तीन अनुसरण करते हैं, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, एक, दो व तीन सभी अनुसरण करते हैं। प्रश्न अठारह, कथन, सभी मेज पेंसिलें हैं, कोई पेंसिल बॉक्स नहीं है, कुछ बॉक्स मैट है। निष्कर्ष एक, कुछ मैट पेंसिलें हैं, दो, कुछ बॉक्स मेज हैं, तीन, कुछ मैट मेज हैं। विकल्प हैं, एक, कोई अनुसरण नहीं करता है, दो, केवल एक अनुसरण करता है, तीन, केवल दो अनुसरण करता है, चार, केवल तीन अनुसरण करता है, पाँच, केवल एक व दो अनुसरण करते हैं। सही उत्तर है विकल्प एक, कोई अनुसरण नहीं करता है। निर्देश प्रश्न 19 से 24। निम्न जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक शब्द और संख्या व्यवस्था की एक मशीन को जब शब्दों और संख्याओं को एक इनपुट लाइन दी जाए तो वो प्रत्येक चरण में एक खास नियम का पालन करते हुए उन्हें पुनर्व्यवस्थित करती है। यहाँ इनपुट और पुनर्व्यवस्था का एक उदाहरण दिया गया है। इनपुट जग इक्यानवे स्टेबल चौबीस छियालीस बत्तीस ओवर केक। चरण एक, इक्यानवे जग स्टेबल चौबीस छियालीस बत्तीस ओवर केक। चरण दो, इक्यानवे केक जग स्टेबल चौबीस छियालीस बत्तीस ओवर। चरण तीन, इक्यानवे केक छियालीस जग स्टेबल चौबीस बत्तीस ओवर।
चरण चार, इक्यानवे केक छियालीस जग बत्तीस स्टेबल चौबीस ओवर। चरण पाँच, इक्यानवे केक छियालीस जग बत्तीस ओवर स्टेबल चौबीस। चरण छः, इक्यानवे केक छियालीस जग बत्तीस ओवर चौबीस स्टेबल। और चरण छः पुनर्व्यवस्था का अंतिम चरण है। उपर्युक्त चरणों में अपनाए गए नियमों के अनुसार निम्न प्रत्येक प्रश्न में दिए गए इनपुट के लिए उचित चरण का पता लगाइए। प्रश्न 19 इनपुट ब्रेक बहत्तर पॉट न्यू अट्ठाईस छत्तीस सत्रह। निम्न में से अंतिम से पहला चरण कौन सा होगा? विकल्प हैं एक, चार, दो, पाँच, तीन, छः, चार, सात, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, इनमें से कोई नहीं। हल। दिए गए चरणों का सावधानी पूर्वक अध्ययन दर्शाता है कि संख्याएँ अवरोही क्रम में, प्रथम अक्षर वाले शब्द आरोही क्रम में और वैकल्पिक चरणों में व्यवस्थित किए गए हैं। स्पष्ट है, इनपुट है, ब्रेक बहत्तर, पॉट न्यू अट्ठाईस छत्तीस सत्रह स्टोर। चरण एक, बहत्तर ब्रेक पॉट न्यू अट्ठाईस छत्तीस सत्रह स्टोर। चरण दो, बहत्तर ब्रेक छत्तीस पॉट न्यू अट्ठाईस सत्रह स्टोर। चरण तीन, बहत्तर ब्रेक छत्तीस न्यू पॉट अट्ठाईस सत्रह स्टोर। चरण चार, बहत्तर ब्रेक छत्तीस न्यू अट्ठाईस पॉट सत्रह स्टोर। ये अंतिम चरण हैं। प्रश्न बीस। एक इनपुट का चरण दो है, छियासी एंड बारह सोलह अड़तीस गॉन नाउ फार। पुनर्व्यवस्था को पूरा करने के लिए और कितने चरण चाहिए? विकल्प एक, तीन, दो, चार, तीन, पाँच, चार, छः, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, चार। हल, चरण दो है, छियासी एंड बारह सोलह अड़तीस गॉन नाउ फार। चरण तीन, छियासी एंड अड़तीस बारह सोलह गॉन नाउ फार। चरण चार, छियासी एंड अड़तीस फार बारह सोलह गॉन नाउ. चरण पाँच, छियासी एंड अड़तीस फार सोलह बारह गॉन नाउ. चरण छः, छियासी एंड अड़तीस फार सोलह गॉन बारह नाउ. इसलिए चार चरण और चाहिए। प्रश्न इक्कीस, एक इनपुट का चरण तीन है। पिचहत्तर बॉन्ड उनहत्तर बारह येस टाउन गो छत्तीस। निम्न में से कौन सा निश्चित रूप से इनपुट है? विकल्प हैं एक, बारह येस बॉन्ड पिछहत्तर उनहत्तर टाउन गो छत्तीस।
दो, बॉन्ड बारह उनहत्तर यस टाउन गो छत्तीस पिछहत्तर। तीन, उनहत्तर बॉन्ड पिछहत्तर बारह यस टाउन गो छत्तीस। चार, निर्धारित नहीं किया जा सकता। पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, निर्धारित नहीं किया जा सकता। प्रश्न बाईस, इनपुट बत्तीस फॉर ऑल गेट बारह उन्नीस हाई पैंतालीस। इनमें से चरण चार कौन सा होगा? विकल्प हैं एक, पैंतालीस बत्तीस फॉर ऑल गेट बारह उन्नीस हाई। दो, पैंतालीस ऑल बत्तीस फॉर गेट बारह उन्नीस हाई। तीन, पैंतालीस ऑल बत्तीस फॉर उन्नीस गेट बारह हाई। चार, ऐसा कोई चरण नहीं होगा। पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, ऐसा कोई चरण नहीं होगा। हल, इनपुट है बत्तीस फॉर ऑल गेट बारह उन्नीस हाई पैंतालीस। चरण एक, पैंतालीस बत्तीस फॉर ऑल गेट बारह उन्नीस हाई। चरण दो, पैंतालीस ऑल बत्तीस फॉर गेट बारह उन्नीस हाई। चरण तीन, पैंतालीस ऑल बत्तीस फॉर उन्नीस गेट बारह हाई। ये अंतिम चरण है। प्रश्न तेईस, एक इनपुट का चरण है उनसठ कम सौ टाइम पंद्रह बीस यू अड़तीस। निम्न में से कौन सा अंतिम चरण होगा? विकल्प हैं एक, चार, दो, छः, तीन, पाँच, चार, सात, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक, चार। हल, चरण दो है उनसठ कम सौ टाइम पंद्रह बीस यू अड़तीस। चरण तीन, उनसठ कम अड़तीस सौ टाइम पंद्रह बीस यू. चरण चार, उनसठ कम अड़तीस सौ बीस टाइम पंद्रह यू. ये अंतिम चरण है। प्रश्न चौबीस, इनपुट न्यू कोट बाय सोलह तेईस उनचास टावर चौरासी। पुनर्व्यवस्था को पूरा करने के लिए और कितने चरण चाहिए? एक, चार, दो, पाँच, तीन, छः, चार, सात, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, पाँच। हल, इनपुट है न्यू कोट बाय सोलह तेईस उनचास टावर चौरासी। चरण एक, चौरासी न्यू कोट बाय सोलह तेईस उनचास टावर। चरण दो, चौरासी बाय न्यू कोट सोलह तेईस उनचास टावर। चरण तीन, चौरासी बाय उनचास न्यू कोट सोलह तेईस टावर।
चरण चार, चौरासी बाय उनचास कोर्ट न्यू सोलह तेईस टावर। चरण पाँच, चौरासी बाय उनचास कोर्ट तेईस न्यू सोलह टावर। निर्देश प्रश्न संख्या 25 से 30। निम्न प्रश्नों में प्रतीक star, dollar, percent, at the rate of और कॉपीराइट प्रतीकों का निम्नानुसार भिन्न अर्थों में प्रयोग किया गया है। पी डॉलर क्यू का अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है। पी परसेंट क्यू का अर्थ है पी क्यू से बड़ा नहीं है। P at the rate of Q का अर्थ है पी क्यू से न तो छोटा है न बराबर। पी कॉपीराइट क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो बड़ा है न बराबर। पी स्टार क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो बड़ा है न छोटा। अब निम्न प्रत्येक प्रश्न में दिए गए कथनों को सत्य मानते हुए पता लगाइए कि उनके नीचे दिए गए निष्कर्ष एक, दो तथा तीन में कौन से निश्चित रूप से सत्य हैं और तदनुसार अपना उत्तर दीजिए। प्रश्न 25 कथन K at the rate of T T dollar R R star J. निष्कर्ष एक जे स्टार टी दो जे कॉपीराइट टी तीन आर कॉपीराइट के। विकल्प हैं एक, केवल एक सत्य है, दो, केवल दो सत्य है, तीन, केवल तीन सत्य है, चार, केवल या तो एक या दो व तीन सत्य हैं, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, केवल या तो एक या दो व तीन सत्य हैं। व्याख्या K greater than T greater than और equal to R equal to J. निष्कर्ष एक, जे बराबर टी, दो, जे स्मॉलर देन टी, तीन, आर स्मॉलर देन के। उत्तर चार। प्रश्न छब्बीस, कथन D copyright R R percent F F at the rate of E. निष्कर्ष एक, ई कॉपीराइट आर, दो, F at the rate of D, तीन, एफ डॉलर डी। विकल्प एक, केवल एक सत्य है, दो, केवल दो सत्य है, तीन, केवल तीन सत्य है, चार, केवल एक और दो सत्य हैं, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, केवल दो सत्य हैं। व्याख्या D smaller than R smaller than और equal to F greater than E. निष्कर्ष एक, एफ स्मॉलर देन आर असत्य, दो, एफ ग्रेटर देन डी सत्य, तीन, एफ ग्रेटर देन और इक्वल टू डी असत्य। प्रश्न सत्ताईस, कथन M star D D dollar T T at the rate of N. निष्कर्ष एक, एन कॉपीराइट डी, दो, टी परसेंट एम, तीन, एन कॉपीराइट एम।
विकल्प हैं, एक, केवल एक व दो सत्य हैं, दो, केवल दो सत्य हैं, तीन, केवल दो व तीन सत्य हैं, चार, केवल एक व तीन सत्य हैं, पाँच, एक, दो व तीन सभी सत्य हैं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, एक, दो व तीन सभी सत्य हैं। व्याख्या, m बराबर d greater than और equal to T greater than n। निष्कर्ष एक, n smaller than d सत्य, दो, t smaller than और इक्वल टू m सत्य, तीन, n smaller than m सत्य। प्रश्न 28 कथन W dollar H H at the rate of M M percent T। निष्कर्ष एक, T at the rate of H, दो, M परसेंट W, तीन, T at the rate of W। विकल्प हैं, एक, कोई सत्य नहीं, दो, केवल एक सत्य है, तीन, केवल दो सत्य है, चार, केवल तीन सत्य है, पाँच, केवल दो व तीन सत्य हैं। सही उत्तर है विकल्प एक, कोई सत्य नहीं। व्याख्या W greater than और equal to H greater than M smaller than और इक्वल टू T। निष्कर्ष एक, T greater than H असत्य, दो, M smaller than और इक्वल टू W असत्य, तीन, T greater than W असत्य। पृष्ठ निन्यानवे। प्रश्न उनतीस, कथन B percent R R at the rate of K K dollar N। निष्कर्ष एक, N copyright R, दो, N percent R, तीन, N copyright B। विकल्प हैं, एक, कोई सत्य नहीं, दो, केवल तीन सत्य है, तीन, केवल एक सत्य है, चार, केवल एक व दो सत्य हैं, पाँच, केवल दो सत्य हैं। सही उत्तर है विकल्प तीन, केवल एक सत्य है। व्याख्या b smaller than और equal to R greater than K greater than और इक्वल टू n। निष्कर्ष एक, n smaller than r सत्य, दो, n smaller than और इक्वल टू r असत्य, तीन, n smaller than b असत्य। प्रश्न तीस, कथन J copyright D D star H H percent F। निष्कर्ष एक, H at the rate of J, दो, F डॉलर D, तीन, F at the rate of J। विकल्प हैं एक, केवल एक व दो सत्य हैं, दो, केवल एक व तीन सत्य हैं, तीन, केवल दो व तीन सत्य हैं, चार, एक, दो व तीन सभी सत्य हैं, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, एक, दो व तीन सभी सत्य हैं।
व्याख्या, J smaller than D equal to H smaller than और इक्वल टू F। निष्कर्ष एक, H greater than J सत्य। दो, F greater than और इक्वल टू D सत्य। तीन, F greater than J सत्य। निर्देश प्रश्न 31 से 35 इनमें से प्रत्येक प्रश्न में अक्षरों का एक समूह और अंकों व प्रतीकों के चार संयोजन एक, दो, तीन और चार दिए गए हैं। अक्षरों को नीचे दी गई योजना और शर्तों के अनुसार अंकों या प्रतीकों के कोड दिए जाएँगे। आपको पता लगाना है कि कौन सा संयोजन अक्षरों के समूह का सही ढंग से निरूपण करता है और तदनुसार अपना उत्तर दर्शाना है। यदि कोई भी संयोजन सही ना हो तो आपका उत्तर होगा पाँच, अर्थात इनमें से कोई नहीं। अक्षर हैं I T B E F R P H I J N A Q D U. अंक या प्रतीक तीन पाँच हैश चार दो एक नौ प्रतिशत डॉलर छः सात आठ star upper arrow at the rate of. शर्तें। एक, यदि पहला अक्षर स्वर है और अंतिम अक्षर व्यंजन है तो उनके कोड परस्पर बदले जाएँगे। दो, यदि पहला और अंतिम अक्षर स्वर है तो दोनों को कॉपीराइट कोड दिया जाएगा। तीन, यदि पहला अक्षर व्यंजन है और अंतिम अक्षर स्वर है तो दोनों को स्वर का कोड दिया जाएगा। प्रश्न इकतीस, अक्षर हैं T F J N L A. विकल्प हैं एक, पाँच दो छः सात तीन आठ, दो, पाँच दो छः सात तीन पाँच, तीन, आठ दो छः सात तीन आठ, चार, आठ दो छः सात तीन पाँच, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन, आठ दो छः सात तीन आठ। व्याख्या, शर्त तीन लागू होती है। प्रश्न बत्तीस, दिए गए अक्षर हैं E F U H D I. विकल्प हैं एक, चार दो at the rate of percent upper arrow dollar, दो, डॉलर दो at the rate of percent upper arrow dollar, तीन, चार दो at the rate of percent upper arrow चार, चार, कॉपीराइट दो at the rate of percent upper arrow copyright. पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, कॉपीराइट दो at the rate of percent upper arrow copyright. व्याख्या, शर्त दो लागू होती है। प्रश्न तैंतीस, अक्षर हैं R P I U B L. विकल्प हैं एक एक नौ dollar at the rate of hash तीन, दो, तीन नौ dollar at the rate of hash एक, तीन, copyright no dollar at the rate of hash copyright, चार, तीन नौ dollar at the rate of hash तीन, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक एक नौ dollar at the rate of hash तीन। व्याख्या, कोई शर्त लागू नहीं होती है। प्रश्न चौंतीस, अक्षर हैं J Q E B F I. विकल्प हैं एक छः स्टार चार हैश दो डॉलर, दो डॉलर स्टार चार हैश दो डॉलर, तीन छः स्टार चार हैश दो छः, चार डॉलर स्टार चार हैश दो छः, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, डॉलर स्टार चार हैश दो डॉलर। व्याख्या, शर्त तीन लागू होती है। प्रश्न पैंतीस, अक्षर हैं U H F R N D. विकल्प हैं एक at the rate of percent दो एक सात अपर एरो, दो at the rate of percent दो एक सात अपर एरो, तीन अपर एरो परसेंट दो एक सात अपर एरो, चार at the rate of percent दो एक सात अपर एरो, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच इनमें से कोई नहीं। व्याख्या, अपर एरो परसेंट दो एक सात एट द रेट ऑफ शर्त एक लागू होती है। निर्देश प्रश्न संख्या 36 से 40। इन प्रश्नों का उत्तर देने के लिए इस जानकारी को ध्यान से समझिए। सात मित्र A B C D E F व जी सोमवार से रविवार तक अलग अलग दिन स्टेज शो का प्रदर्शन करते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उसी क्रम में। प्रत्येक एक भिन्न आइटम दिखाता है, यथा संगीत, नृत्य, मिमिक्री, नाटक, वाद विवाद, स्पीच और मोनोलॉग, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उसी क्रम में। बी गुरुवार को नाटक का प्रदर्शन करता है और ई रविवार को संगीत का। जी मिमिक्री का प्रदर्शन मंगलवार या शनिवार को नहीं करता है। सी का प्रदर्शन जी के प्रदर्शन के अगले दिन होता है। डी अपना प्रदर्शन सोमवार को करता है, लेकिन वो नृत्य या वाद विवाद नहीं करता। ए मोनोलॉग दिखाता है जो स्पीच के अगले दिन होता है। नृत्य का प्रदर्शन शनिवार को नहीं होता। प्रश्न 36, नृत्य कौन करता है? विकल्प एक, सी, दो, एफ, तीन, डी, चार, सी या डी, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, एफ।
हल, प्रश्न 36 और 40 के लिए संकेत। मित्र ए आइटम मोनोलॉग करता है दिन मंगलवार। बी नाटक बृहस्पतिवार। सी वाद विवाद शनिवार। डी स्पीच सोमवार। ई संगीत रविवार। एफ नृत्य बुधवार। जी मिमिक्री शुक्रवार। मंगलवार शनिवार क्रॉस। स्पष्ट है नृत्य एफ करता है। प्रश्न सैंतीस, डी कौन सी आइटम किस दिन प्रदर्शन करता है? विकल्प हैं एक मिमिक्री सोमवार, दो संगीत मंगलवार, तीन नाटक बुधवार, चार स्पीच सोमवार, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार स्पीच सोमवार। प्रश्न अड़तीस, ए सप्ताह के किस दिन प्रदर्शन करता है? विकल्प हैं एक मंगलवार, दो बुधवार, तीन शुक्रवार, चार शनिवार, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक मंगलवार। प्रश्न उनतालीस, जी सप्ताह के किस दिन प्रदर्शन करता है? विकल्प हैं एक बुधवार, दो शनिवार, तीन मंगलवार, चार निर्धारित नहीं किया जा सकता, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच इनमें से कोई नहीं। जी शुक्रवार को प्रदर्शन करता है। प्रश्न चालीस, वाद विवाद का प्रदर्शन कौन करता है? विकल्प हैं एक बी, दो डी, तीन एफ, चार सी, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार सी। निर्देश प्रश्न इकतालीस से पैंतालीस। महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में निर्णय करते समय ठोस और कमजोर तर्क में प्रभेद कर सकना वांछनीय होता है। ठोस तर्क महत्वपूर्ण और प्रश्न से सीधे संबंधित होते हैं। कमजोर तर्क कम महत्वपूर्ण होते हैं और प्रश्न से सीधे संबंधित नहीं भी हो सकते हैं या फिर प्रश्न के किसी नगण्य पहलू से संबंधित हो सकते हैं। यहाँ दिए गए प्रत्येक प्रश्न के बाद दो तर्क एक व दो दिए गए हैं। आपको ये तय करना है कि कौन सा तर्क ठोस है और कौन सा कमजोर है। उत्तर एक दीजिए यदि केवल तर्क एक ठोस है। उत्तर दो दीजिए यदि केवल तर्क दो ठोस है। उत्तर तीन दीजिए यदि या तो तर्क एक या तर्क दो ठोस है। उत्तर चार दीजिए यदि न तो तर्क एक और न ही तर्क दो ठोस है। उत्तर पाँच दीजिए यदि तर्क एक और तर्क दो दोनों ठोस हैं। प्रश्न इकतालीस, कथन। क्या सरकार को निजी प्रयोग के लिए कारों के रजिस्ट्रेशन को पूरे देश में तत्काल प्रभाव से रोक देना चाहिए? तर्क एक, नहीं, सरकार को ऐसा करने का प्राधिकार नहीं है। दो, हाँ, भारत के बड़े शहरों की सड़कों पर भीड़ कम करने का यही एकमात्र तरीका है। उत्तर चार, न तो तर्क एक और न ही तर्क दो ठोस है।
प्रश्न बयालीस, क्या भारत के सभी निजी अस्पतालों का प्रबंधन सरकार को अपने हाथ में ले लेना चाहिए? तर्क एक, हाँ, इससे इन अस्पतालों द्वारा रोगियों को दी जाने वाली सेवा में काफ़ी ज़्यादा सुधार होगा। दो, नहीं, इन अस्पतालों का प्रबंध करने के सरकार के पास पर्याप्त वित्तीय और मानव संसाधन नहीं है। सही उत्तर है विकल्प दो, केवल तर्क दो ठोस है। प्रश्न तैतालीस, कथन, क्या सरकार को भारत की सभी बड़ी नदियों पर बहुत से स्थानों पर बड़े बाँध बनाने चाहिए? तर्क है, एक, नहीं, इससे सारे देश का इकोसिस्टम बर्बाद हो जाएगा। दो, हाँ, पूरे देश में सिंचाई के लिए पर्याप्त जल आपूर्ति सुनिश्चित हो जाएगी। सही उत्तर है विकल्प दो, केवल तर्क दो ठोस है। पृष्ठ सौ। प्रश्न चवालीस, क्या सरकार को लाभ कमाने वाले सार्वजनिक क्षेत्र के सभी उपक्रमों में अपनी हिस्सेदारी के बड़े हिस्से को बेच देना चाहिए? तर्क एक, नहीं, सरकार को इन उपक्रमों का नियंत्रण नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि ये लाभ कमाने वाली संस्थाएँ हैं। दो, हाँ, इससे सरकार को विशाल बजटीय घाटे को कम करने का और अपने संसाधनों को बढ़ाने में मदद मिलेगी। सही उत्तर है विकल्प एक, केवल तर्क एक ठोस है। प्रश्न 45, क्या भारत के सभी इंजीनियरिंग कॉलेजों के लिए दाखिले का एक रूप मानदंड होना चाहिए? तर्क एक, हाँ, इससे इंजीनियरिंग कॉलेजों में दाखिल हुए छात्रों की गुणवत्ता सुनिश्चित होगी। दो, नहीं, ये विशेषकर संभव नहीं है। सही उत्तर है विकल्प एक, केवल तर्क एक ठोस है। निर्देश प्रश्न छियालीस से पचास। यहाँ एक परिच्छेद दिया गया है और उसके नीचे उस परिच्छेद में दिए गए तथ्यों के आधार पर निकाले जा सकने वाले कुछ संभावित अनुमान दिए गए हैं। आप हर एक अनुमान की परिच्छेद के संदर्भ में अलग-अलग परीक्षा कर सत्यता या असत्यता की मात्रा निश्चित कीजिए। उत्तर एक दीजिए, यदि अनुमान निश्चित रूप से सत्य है, अर्थात वो दिए गए तथ्यों का उचित रूप से अनुसरण करता है। उत्तर दो दीजिए, यदि अनुमान संभवतः सत्य है, यद्यपि दिए गए तथ्यों के संदर्भ निश्चित रूप से सत्य नहीं है। उत्तर तीन दीजिए, यदि दिए हुए तथ्य काफी नहीं हैं, अर्थात दिए हुए तथ्यों से अनुमान सत्य है अथवा असत्य ये आप नहीं कह सकते। उत्तर चार दीजिए, यदि अनुमान संभवतः असत्य है, यद्यपि दिए गए तथ्यों के संदर्भ में निश्चित रूप से असत्य नहीं है। उत्तर पाँच दीजिए, यदि अनुमान निश्चित रूप से असत्य हैं, अर्थात दिए हुए तथ्यों का संभवतः अनुसरण नहीं करते हैं अथवा वो दिए गए तथ्यों के विपरीत जाता है। परिच्छेद इस प्रकार है। साहूकारों के युगों पुराने भय ने भारतीयों में एक स्वाभाविक वित्तीय अनुशासन पैदा कर दिया है, लेकिन पिछले चार वर्षों में हुए अत्यधिक विकास से बहुतों के मन में सुरक्षा की मिथ्या भावना घर कर गई है और उन पर कर्ज पाश में फंसने का खतरा पैदा हो गया है।
बाजारों के फ्लोटिंग दर वाले दौर में प्रवेश करने के बाद उधारकर्ताओं के जोखिम कई गुना बढ़ गए हैं और वित्तीय नवीनता के साथ बनाए गए उत्पादों से उनकी देयताएँ शुरुआती उधारों से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। भावी उधारकर्ता शायद अपने पूर्ववर्तियों द्वारा अतीत में की गई गलतियों से कोई सबक ले सकें। प्रश्न छियालीस। पहले के उधारदाताओं ने उधारकर्ताओं को वित्तीय सुरक्षा प्रदान की। उत्तर दो, अनुमान संभवतः सत्य है, यद्यपि दिए गए तथ्यों के संदर्भ निश्चित रूप से सत्य नहीं है। प्रश्न सैतालीस, फ्लोटिंग ब्याज दर पर ऋण लेने पर उधारकर्ताओं को जोखिम अधिक होता है। उत्तर एक, अनुमान निश्चित रूप से सत्य है, अर्थात वो दिए गए तथ्यों का उचित रूप से अनुसरण व्यक्त करता है। प्रश्न अड़तालीस, नए वित्तीय उत्पाद उधारकर्ताओं की देयता कम कर देते हैं। उत्तर चार, अनुमान संभवतः असत्य है, यद्यपि दिए गए तथ्यों के संदर्भ में निश्चित रूप से असत्य नहीं है। प्रश्न उनचास, भावी उधारकर्ताओं को उधार लेने से पहले दूसरों के अनुभव से सीखने की ज़रूरत है। उत्तर एक, अनुमान निश्चित रूप से सत्य है, अर्थात वो दिए गए तथ्यों का उचित रूप से अनुसरण करता है। प्रश्न पचास, आकर्षक वित्तीय उत्पाद उधारकर्ताओं पर कम बोझ डालते हैं। उत्तर पाँच, अनुमान निश्चित रूप से असत्य है, अर्थात दिए हुए तथ्यों का संभवतः अनुसरण नहीं करता है, अर्थात वो दिए गए तथ्यों के विपरीत जाता है। प्रश्न तर्क बुद्धि समाप्त। पृष्ठ 101। गुणात्मक योग्यता। निर्देश प्रश्न संख्या एक से पाँच। निम्न प्रश्नों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? प्रश्न एक, आठ हजार पाँच सौ पिचानवे प्लस दो हजार तीन सौ उन्नीस माइनस पाँच हजार छः सौ अट्ठावन बराबर प्रश्न चिन्ह। विकल्प एक, पाँच हजार दो सौ छियासठ, दो, पाँच हजार पाँच सौ छियालीस, तीन, पाँच हजार पाँच सौ छब्बीस, चार, पाँच हजार दो सौ छियालीस, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न दो, चार सौ पचास का अठहत्तर प्रतिशत प्लस दो सौ पचास का प्रश्न चिन्ह प्रतिशत बराबर चार सौ इकतालीस। विकल्प हैं एक, बत्तीस, दो, छत्तीस, तीन, बयालीस, चार, चवालीस, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, छत्तीस। हल, दो सौ पचास का प्रश्न चिन्ह प्रतिशत बराबर चार सौ इकतालीस माइनस चार सौ पचास का अठहत्तर प्रतिशत, इसलिए प्रश्न चिन्ह बटे सौ गुणा दो सौ पचास बराबर चार सौ इकतालीस माइनस अठहत्तर बटे सौ गुणा चार सौ पचास बराबर चार सौ इकतालीस माइनस तीन सौ इक्यावन बराबर नब्बे, इसलिए प्रश्न चिन्ह बराबर नब्बे गुणा सौ बटे दो सौ पचास बराबर छत्तीस। उत्तर दो। प्रश्न तीन, बारह दशमलव दो पाँच गुणा छः दशमलव चार माइनस अठारह दशमलव नौ पाँच बराबर प्रश्न चिन्ह। विकल्प एक, उनसठ दशमलव चार पाँच, दो, साठ दशमलव छः चार पाँच, तीन, साठ दशमलव चार पाँच, चार, उनसठ दशमलव शून्य चार पाँच पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक, उनसठ दशमलव चार पाँच। हल प्रश्न चिन्ह बराबर बारह दशमलव दो पाँच गुणा छः दशमलव चार माइनस अठारह दशमलव नौ पाँच बराबर अठहत्तर दशमलव चार माइनस अठारह दशमलव नौ पाँच बराबर उनसठ दशमलव चार पाँच। प्रश्न चार, पाँच सही एक बटा छः गुणा चार सही तीन बटा आठ भाग दो सही एक बटा आठ बराबर प्रश्न चिन्ह। विकल्प हैं एक, दस सही सत्ताईस बटे एक सौ दो दो, दस सही इकतीस बटे एक सौ दो, तीन, दस सही ग्यारह बटे इक्यावन, चार, दस सही पैंसठ बटे एक सौ दो, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, दस सही पैंसठ बटे एक सौ दो। हल, पाँच सही एक बटा छः गुणा चार सही तीन बटा आठ भाग दो सही एक बटा आठ बराबर प्रश्न चिन्ह। इसलिए प्रश्न चिन्ह बराबर इकतीस बटे छः गुणा पैंतीस बटे आठ भाग सत्रह बटे आठ बराबर इकतीस बटे छः गुणा पैंतीस बटे आठ गुणा आठ बटे सत्रह बराबर एक हज़ार पिचासी बटे एक सौ दो बराबर दस सही पैंसठ बटे एक सौ दो। प्रश्न पाँच, तैंतीस दशमलव तीन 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 प्लस तीन दशमलव शून्य तीन तीन माइनस दो दशमलव शून्य शून्य तीन बराबर प्रश्न चिन्ह। विकल्प एक, तैंतीस दशमलव तीन छः तीन, दो, तैंतीस दशमलव चार छः तीन तीन, चौंतीस दशमलव तीन छः तीन, चार, चौंतीस दशमलव चार छः तीन, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन, चौंतीस दशमलव तीन छः तीन। निर्देश प्रश्न संख्या छः से दस। इनमें से प्रत्येक प्रश्न में एक संख्या श्रृंखला दी गई है। इस श्रृंखला के बाद एक संख्या और उसके बाद ए, बी, सी, डी और ई दिए गए हैं। मूल श्रृंखला के अनुक्रम का अनुसरण करते हुए आपको दी गई संख्या से आरंभ करते हुए श्रृंखला पूरी करनी है और श्रृंखला के बाद दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। प्रश्न छः, श्रृंखला है चार, पच्चीस, एक सौ चार, तीन सौ पंद्रह, छः सौ बत्तीस, छः सौ तैंतीस, सात, A B C D E. C के स्थान पर क्या आएगा? विकल्प है एक, साठ, दो, चार सौ पचानवे, तीन, चार सौ छप्पन, चार, चार सौ तिरानवे, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, चार सौ पचानवे। हल क्रम है गुणा पाँच प्लस पाँच गुणा चार प्लस चार गुणा तीन प्लस तीन गुणा दो प्लस दो गुणा एक प्लस एक। इसलिए a बराबर सात गुणा पाँच प्लस पाँच बराबर चालीस, b बराबर चालीस गुणा चार प्लस चार बराबर एक सौ चौंसठ, c बराबर एक सौ चौंसठ गुणा तीन प्लस तीन बराबर चार सौ पचानवे। उत्तर दो। प्रश्न सात, श्रृंखला है सात, पंद्रह, इकतीस, तिरसठ, एक सौ सत्ताईस, दो सौ पचपन, ग्यारह, A B C D E. E के स्थान पर क्या आएगा? विकल्प हैं एक, तीन सौ चौहत्तर, दो, तीन सौ तिहत्तर, तीन, तीन सौ बयासी, चार, तीन सौ तिरासी, पाँच, तीन सौ पिचासी। सही उत्तर है विकल्प चार, तीन सौ तिरासी। हल, क्रम है गुणा दो प्लस एक, इसलिए a बराबर ग्यारह गुणा दो प्लस एक बराबर तेईस, b बराबर तेईस गुणा दो प्लस एक बराबर सैंतालीस, c बराबर सैंतालीस गुणा दो प्लस एक बराबर पचानवे, d बराबर पचानवे गुणा दो प्लस एक बराबर एक सौ इक्यानवे, ई बराबर एक सौ इक्यानवे गुणा दो प्लस एक बराबर तीन सौ तिरासी। उत्तर चार। प्रश्न आठ, श्रृंखला है नौ पाँच छः दस दशमलव पाँच तेईस साठ सत्रह A B C D E. D के स्थान पर क्या आएगा? विकल्प हैं एक पैंतीस, दो तैंतीस, तीन तैंतालीस, चार पैंतालीस, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक पैंतीस। हल क्रम है गुणा शून्य दशमलव पाँच प्लस शून्य दशमलव पाँच गुणा एक प्लस एक गुणा एक दशमलव पाँच प्लस एक दशमलव पाँच इसी तरह। इसलिए a बराबर सत्रह गुणा शून्य दशमलव पाँच प्लस शून्य दशमलव पाँच बराबर नौ, b बराबर नौ गुणा एक प्लस एक बराबर दस, c बराबर दस गुणा एक दशमलव पाँच प्लस एक दशमलव पाँच बराबर सोलह दशमलव पाँच, d बराबर सोलह दशमलव पाँच गुणा दो प्लस दो बराबर पैंतीस। उत्तर एक। प्रश्न नौ, श्रृंखला है तीन चार बारह पैंतालीस एक सौ छियानवे एक हजार पाँच पाँच A B C D E. C के स्थान पर क्या आएगा? विकल्प हैं एक उनचास, दो सैंतालीस, तीन सत्तावन, चार पचपन, पाँच उनहत्तर। सही उत्तर है विकल्प तीन सत्तावन। हल क्रम है गुणा एक प्लस एक का स्क्वायर गुणा दो प्लस दो का स्क्वायर गुणा तीन प्लस तीन का स्क्वायर।
इसलिए ए बराबर पाँच गुणा एक प्लस एक का स्क्वायर बराबर छः, बी बराबर छः गुणा दो प्लस दो का स्क्वायर बराबर सोलह, सी बराबर सोलह गुणा तीन प्लस तीन का स्क्वायर बराबर सत्तावन। उत्तर तीन। प्रश्न दस। श्रृंखला है पाँच, चौबीस, एक सौ पंद्रह, चार सौ छप्पन, एक हज़ार तीन सौ पैंसठ, दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस, चार, A B C D E. B के स्थान पर क्या आएगा? विकल्प है एक, अस्सी, दो, नब्बे, तीन, पिचानवे, चार, अट्ठासी, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, इनमें से कोई नहीं। हल, क्रम है गुणा छः माइनस छः, गुणा पाँच माइनस पाँच, गुणा चार माइनस चार। इसलिए ए बराबर चार गुणा छः माइनस छः बराबर अठारह, बी बराबर अठारह गुणा पाँच माइनस पाँच बराबर पिचासी। उत्तर पाँच। प्रश्न ग्यारह, अभिषेक ने क्रमशः चार सौ पचास रुपये और पाँच सौ पचास की दर से एक सौ चालीस शर्ट और दो सौ पचास ट्राउजर्स खरीदे। चालीस प्रतिशत लाभार्जन के लिए शर्ट और ट्राउजर्स की कुल औसत विक्रय कीमत कितनी होनी चाहिए? अगले पूर्णांक तक पूर्णांकित। विकल्प हैं एक, सात सौ पच्चीस रुपये, दो, सात सौ दस रुपये, तीन, सात सौ बीस रुपये, चार, सात सौ रुपये, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन, सात सौ बीस रुपये। हल, कुल लागत मूल्य बराबर 140 गुणा 450 प्लस 250 गुणा 550 बराबर तिरसठ हजार प्लस एक लाख सैंतीस हजार पाँच सौ बराबर रुपये दो लाख पाँच सौ रुपये। कुल विक्रय मूल्य बराबर एक दशमलव चार गुणा दो लाख पाँच सौ बराबर दो लाख अस्सी हजार सात सौ रुपये। औसत विक्रय मूल्य बराबर दो लाख अस्सी हजार सात सौ बटे एक सौ चालीस प्लस दो सौ पचास बराबर सात सौ उन्नीस दशमलव सात रुपये बराबर लगभग सात सौ बीस रुपये। प्रश्न बारह, एक कॉलेज में कला और वाणिज्य संकाय में विद्यार्थी क्रमशः चार अनुपात पाँच के अनुपात में थे। पैंसठ अधिक विद्यार्थी वाणिज्य संकाय में शामिल हुए तो ये अनुपात क्रमशः आठ अनुपात ग्यारह हो गया। कला संकाय में कितने विद्यार्थी हैं? विकल्प हैं एक, पाँच सौ बीस, दो, छः सौ पचास, तीन, सात सौ पंद्रह, चार, निर्धारित नहीं किया जा सकता है, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक, पाँच सौ बीस। हल, माना कला और वाणिज्य में विद्यार्थियों की संख्या ए और सी, तब ए बटा सी बराबर चार बटे पाँच और ए बराबर चार बटे पाँच सी।
जब पैंसठ वाणिज्य विद्यार्थी संकाय में शामिल हों, ए बटे सी प्लस पैंसठ बराबर आठ बटे ग्यारह। इसलिए ए बटे पाँच बटे चार ए प्लस पैंसठ बराबर आठ बटे ग्यारह, इसलिए चार ए बटे पाँच ए प्लस दो सौ साठ बराबर आठ बटे ग्यारह, इसलिए दस ए प्लस पाँच सौ बीस बराबर ग्यारह ए, इसलिए ए बराबर पाँच सौ बीस। पृष्ठ एक सौ दो। प्रश्न तेरह, अर्धवार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज से दस हजार की राशि दो वर्षों में चौदह हजार छह सौ इकतालीस रुपये हो जाती है। चक्रवृद्धि ब्याज की दर प्रतिशत प्रतिवार्षिक कितनी है? विकल्प हैं एक, दस, दो, बीस, तीन, सोलह, चार, बारह, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो, बीस। हल, माना ब्याज की दर है आठ प्रतिशत, इसलिए चौदह हजार छह सौ इकतालीस बराबर दस हजार कोष्ठक में एक प्लस आर बटे दो सौ कोष्ठक बंद की घात चार, इसलिए चौदह हजार छह सौ इकतालीस बटे दस हजार बराबर कोष्ठक में एक प्लस आर बटे दो सौ की घात चार, इसलिए एक प्लस आर बटे दो सौ की घात चार बराबर एक दशमलव चार छः चार एक, इसलिए एक प्लस आर बटे दो सौ बराबर एक दशमलव एक बराबर आर बटे दो सौ बराबर शून्य दशमलव एक, इसलिए आर बराबर बीस प्रतिशत। प्रश्न चौदह, एक आयत का क्षेत्रफल 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के क्षेत्रफल के समान है। आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः चौदह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, तो इसकी परिधि कितनी है? विकल्प एक, एक सौ बयालीस सेंटीमीटर, दो, एक सौ चालीस सेंटीमीटर, तीन, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर, चार, एक सौ पचास सेंटीमीटर, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, एक सौ पचास सेंटीमीटर। हल, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर बराबर बाईस बटे सात गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस बराबर एक हजार तीन सौ छियासी वर्ग सेंटीमीटर। माना आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः चौदह एक्स और ग्यारह एक्स है। चौदह एक्स गुणा ग्यारह एक्स बराबर एक हजार तीन सौ छियासी, इसलिए एक्स स्क्वायर बराबर नौ, एक्स बराबर तीन, परिधि बराबर दो कोष्ठक में बयालीस प्लस तैंतीस बराबर एक सौ पचास सेंटीमीटर। प्रश्न पंद्रह, श्री रामलाल ने बारह हजार पाँच सौ रुपये में एक टीवी सेट खरीदा और परिवहन में तीन सौ रुपये और आठ सौ रुपये में इंस्टॉलेशन पर खर्च किए। कुल पंद्रह प्रतिशत के लाभार्जन के लिए उसे ये कितनी कीमत में बेचना चाहिए? विकल्प हैं एक, चौदह हजार पाँच सौ साठ रुपये, दो, चौदह हजार तीन सौ पिछहत्तर रुपये, तीन, पंद्रह हजार चार सौ साठ रुपये, चार, पंद्रह हजार तीन सौ पिछहत्तर रुपये, पाँच, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, इनमें से कोई नहीं।
हल, क्रय मूल्य बराबर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, परिवहन बराबर तीन सौ रुपये, इंस्टॉलेशन बराबर आठ सौ रुपये। कुल लागत बराबर बारह हज़ार पाँच सौ प्लस तीन सौ प्लस आठ सौ बराबर तेरह हज़ार छः सौ। लाभ बराबर पंद्रह प्रतिशत, विक्रय मूल्य बराबर एक सौ पंद्रह बटे सौ गुणा तेरह हज़ार छः सौ बराबर पंद्रह हज़ार छः सौ चालीस रुपये। प्रश्न सोलह, तीन लड़कियाँ एक वृत्ताकार ट्रैक के गिर्द एक साथ दौड़ना शुरू करती हैं और प्रत्येक एक राउंड क्रमशः 24 सेकंड, 36 सेकंड और 48 सेकंड में पूरा करती हैं। कितने समय बाद ये एक बिंदु पर मिलेंगी? विकल्प हैं एक, दो मिनट बीस सेकंड, दो दो मिनट चौबीस सेकंड, तीन, चार मिनट बारह सेकंड, चार, तीन मिनट छत्तीस सेकंड, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प दो दो मिनट चौबीस सेकंड। हल, वे 24, 36 और 48 के लघुत्तम समापवर्तक अर्थात 144 सेकंड के बाद मिलेंगे, यानी दो मिनट 24 सेकंड बाद। प्रश्न सत्रह, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने वाली 240 मीटर लंबी एक ट्रेन विपरीत दिशा में 48 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही 270 मीटर लंबी एक दूसरी ट्रेन को कितने समय में पार करेगी? विकल्प हैं एक, सत्रह सेकंड, दो, तीन सेकंड, तीन, बारह सेकंड, चार, आठ सेकंड, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प एक, सत्रह सेकंड। हल, सापेक्ष गति बराबर साठ प्लस अड़तालीस बराबर एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा, तय की गई दूरी बराबर दो सौ चालीस प्लस दो सौ सत्तर बराबर पाँच सौ दस मीटर। समय बराबर पाँच सौ दस गुणा तीन हज़ार छः सौ बटे एक हज़ार प्लस एक सौ आठ बराबर सत्रह सेकंड। प्रश्न अठारह, पचास हजार रुपये के निवेश से सरिता ने एक बुटीक चालू किया। छह महीने बाद अस्सी हजार रुपये की राशि सहित नीता उसके साथ जुड़ गई। एक वर्ष के अंत में उन्होंने अठारह हजार रुपये का लाभ कमाया। इस लाभ में सरिता का हिस्सा कितना है? विकल्प हैं एक, नौ हजार रुपये, दो, आठ हजार रुपये, तीन, बारह हजार रुपये, चार, दस हजार रुपये, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प चार, दस हजार रुपये। हल, लाभ में सीता और नीता के शेयर का अनुपात पचास हजार गुणा बारह अनुपात अस्सी हजार गुणा छः, साठ अनुपात अड़तालीस या पाँच अनुपात चार, सरिता का भाग बराबर पाँच बटे नौ गुणा अठारह हजार बराबर दस हजार रुपये। प्रश्न उन्नीस, अकेला ए छः दिन में सौ बास्केट बना सकता है। अकेला बी बारह दिन में सौ बास्केट बना सकता है। ए और बी मिलकर सौ बास्केट कितने दिन में बनाएँगे? विकल्प हैं एक, तीन दिन, दो, पाँच दिन, तीन, दो सही एक बटा दो दिन, चार, तीन सही एक बटा दो दिन, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प पाँच, इनमें से कोई नहीं। हल, ए एक दिन में सौ बटा छः बास्केट बना सकता है। बी एक दिन में सौ बटे बारह बास्केट बना सकता है। ए प्लस बी एक दिन में सौ बटे छः प्लस सौ बटे बारह बराबर तीन सौ बटे बारह बास्केट बना सकते हैं, बराबर पच्चीस बास्केट। वे चार दिन में सौ बास्केट बनाएँगे। प्रश्न बीस। समीर की आयु अपने पिता की आयु से एक चौथाई और अपनी बहन रीमा की आयु से दो तिहाई है। समीर, रीमा और उनके पिता की आयु का क्रमशः अनुपात कितना है? विकल्प हैं एक, तीन अनुपात दो अनुपात आठ, दो, तीन अनुपात चार अनुपात आठ, तीन, दो अनुपात तीन अनुपात आठ, चार चार अनुपात तीन अनुपात आठ, पाँच इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प तीन, दो अनुपात तीन अनुपात आठ। निर्देश प्रश्न संख्या 21 से 25। निम्न प्रश्नों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तथ्यतः मूल्य की गणना अपेक्षित नहीं है। प्रश्न 21, चौदह दशमलव नौ पाँच गुणा आठ दशमलव शून्य शून्य नौ प्लस प्रश्न चिन्ह बराबर चार सौ अस्सी। विकल्प हैं एक, तीन सौ बीस, दो, तीन सौ साठ, तीन, तीन सौ नब्बे, चार, तीन सौ, पाँच, तीन सौ दस। सही उत्तर है विकल्प दो, तीन सौ साठ। हल, प्रश्न चिन्ह बराबर चार सौ अस्सी माइनस चौदह दशमलव नौ पाँच गुणा आठ दशमलव शून्य शून्य नौ बराबर चार सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस बराबर तीन सौ साठ। उत्तर दो। प्रश्न बाईस, अंडर रूट प्रश्न चिन्ह गुणा सोलह दशमलव शून्य सात पाँच बराबर दो सौ छप्पन। विकल्प हैं एक, सोलह, दो, छत्तीस, तीन, एक सौ चवालीस, चार, एक सौ छियानवे, पाँच, दो सौ छप्पन। सही उत्तर है विकल्प पाँच, दो सौ छप्पन। हल, प्रश्न चिन्ह का अंडर रूट बराबर दो सौ छप्पन बटे सोलह दशमलव शून्य सात पाँच लगभग बराबर होगा सोलह, इसलिए प्रश्न चिन्ह बराबर सोलह का स्क्वायर बराबर दो सौ छप्पन। प्रश्न तेईस, पाँच सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ डिवाइडेड बाय कोष्ठक में चार दशमलव नौ नौ का होल स्क्वायर बराबर प्रश्न चिन्ह। विकल्प एक, अट्ठाईस, दो, छब्बीस, तीन, अठारह, चार, चौबीस, पाँच, बीस। सही उत्तर है विकल्प चार, चौबीस। हल, प्रश्न चिन्ह बराबर पाँच सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ डिवाइडेड बाय कोष्ठक में चार दशमलव नौ नौ का होल स्क्वायर बराबर।